निमश्कार आज ऴीज़ जो टीश में आपका स्वागती में हो संध्या आईए नजर जालते हैं आज की राशी पल और पंच्छांग पर जानती है आज का राशी फल्व पंचांग में हो संधिया आपके साथ सबसे पहले जानती ही आज की पंचांग की बारे में पैलाद 11 बचकर 17 मynnट तक तक पश्चा शूरी में शवाशि में बरस्चांग रहेंगी चंजर कर एक राश में बरस्चांग रहेंगे बात करे शुप समय की दिन के थीम बचकर 34 मिनट से तो दिन के पाज बचकर 11 मिनट तर इस समय कोई भी शुब कारी आप प्रारम करेंगे तो आपकी कारियों में दिक्कति और कट नहीं आ सकती हो सकता है आपका कारिय सफल नहों इसलिए इस समय को टाले शुब समय का इंतिजार करें दिशा शूल प करेंगे सबसे पहले मेश राशी की आज नही कारी का प्रारम करने के लिए समय शुबे गूड रहस्य और अध्यात्मिक ताकि प्रत्य आकर्शन पैदा होगा आज आपको आठीक रूप से लाब होने की संभावना है प्रियजनों के साथ मलाकात होगे वरा अधियों पार व पुषिश खाल रखे जानते हैं मितुराशी के जातकों का अच का दिन कैसा रहने वाला है आज जुके हुए कार्य पूर्ण होंगे आपके परिवार का वातवरन उल्लास मैं रहेगा शाररिक्स फूर्ट्य और मानसिक प्रसंदता का अनुभो होगा आर्थिक लाब होने की पूरे जानते हैं करकराशी के जातकों का अच का दिन कैसा व्यतीत होने वाला आज परिवार का वातवरन आनन दाई होगा वानी पर सहयं मिलद्ध ना करने की अवशच्कता है परिजिर के साथ कुछ मानमुटाव हो सकता है शाररिक और मानसिक लूप से आप सवस्त रह सक जानते हैं से राश्य के जातकों का आज का दिन कैसा रहने वाला है। जानते हैं से राश्य के जातकों का आज का दिन कैसा रहने वाला है। जानते हैं से राश्य के जातकों का आज का दिन कैसा रहने वाला है। जानते हैं से राश्य के जातकों का आज का दिन कैसा रहने वाला है। आज आय में व्रद्धी होनी की संभावना पूर्ण है। व्यापारी वर्ग के लिए सुबह का समय अनुकूल नहीं। उपरी अधिकारी के साथ विबात में ना पड़े प्रवास का योग बन रहा है। पूर्ण कार्य पूर्ण होंगे।